हाँ जी, तो क्या हाल है आपके? मैं उम्मीद करता हूं कि आपकी प्रिपरेशन एंड रिवीजन एकदम टिप टॉप हो गई है, राइट। अब इस लास्ट मोमेंट पे मैं आपको गाइड करना चाहता हूं कि how to attempt the paper. इसमें मैं दो तीन बेसिक मुद्दों पे बातचीत करूंगा। एक तो कितने नंबर ऑफ क्वेश्चंस आपको अटेम्प्ट करने हैं, तुक्को वाली बात पे एक बार दोबारा से डिस्कस कर लेंगे। लेकिन उससे पहले मुझे आपको एक और इंपॉर्टेंट बात बतानी है कि LWS आप तक एकदम लास्ट मोमेंट तक खड़ा है। आज पूरी रात बैठ के मैं काम करूंगा और आपके लिए सिर्फ 50 करंट अफेयर निकाल के लाऊंगा। और मेरी पूरी कोशिश है भाई कि इस 50 में से ही कुछ क्वेश्चन आपके फंस जाए। मुझे पता है करंट अफेयर एक ऐसी चीज है, लास्ट मोमेंट पे पढ़ के जाओगे तब भी बहुत अच्छा स्कोर हो जाता है। तो आज पूरी रात आप लोगों के लिए जगना है और टॉप 50 मुझे करंट अफेयर निकालने हैं। और इसकी सुबह मैंने क्लास शेड्यूल कर दिया 5:30 बजे, और सुबह 5:30 बजे आप लोगों से मिलेंगे टॉप 50 करंट अफेयर्स के साथ। डिस्क्रिप्शन में लिंक लगा दिया है क्लास का, और नोटिफाई पे क्लिक कर लो एंड सुबह मिलना मुझे 5:30 बजे। ये वीडियो जरूर देख के जाना, अगर भगवान ने चाहा और इसमें से क्वेश्चन आ गए ना तो बता रहा हूं मैं, बल्ले बल्ले हो जाएगी। तुम thank you बोलते नहीं थकोगे मेरा, मैं बता रहा हूं मैं। Let's hope for the best, ठीक है। अच्छा सुनो, अब मैं आपको बताता हूं कि पेपर अटेम्प्ट करते हुए किन बातों का ध्यान रखना है। आपने मैथ्स जब आपने पढ़ा है, सपोज 120 क्वेश्चन मैथमेटिक्स में आते हैं, तो 120 क्वेश्चन में से आप ये तो मानते हो कि आपने 60, 70, 80 क्वेश्चन का सिलेबस करा होगा, लेकिन वो जो क्वेश्चन है पेपर में कहां प्लेस है आपको ये नहीं पता। हो सकता है पेपर के स्टार्टिंग में हो, हो सकता है बीच में हो, हो सकता है एंड में हो। तो आपको एक स्ट्रेटेजी हमेशा ध्यान में रखनी है कि आप एक बार 120 के 120 क्वेश्चन से गो थ्रू करोगे ही करोगे। ऐसा किसी हालत में नहीं होना चाहिए कि आप कोई क्वेश्चन देख ही ना पाओ, because ये हो सकता है कि जो क्वेश्चन आप नहीं देख पाए शायद वही इजी था। तो आपको ये स्ट्रेटेजी दिमाग में रखनी रखनी है कि 120 क्वेश्चन से आप गो थ्रू करोगे एटलीस्ट वंस, ताकि कोई इजी क्वेश्चन ना छूटे। अगर आप यूपीएससी के पेपर पैटर्न की बात करो तो लगभग 30 से 40%, in fact I would say 35 से 40% पेपर इजी आता है, फॉर्मूला बेस्ड आता है। लेकिन वो 35 से 40% कहां पे लोकेटेड है वो तब पता लगा पाओगे जब आप 120 क्वेश्चन कंप्लीट देख पाओगे। और आपको ये चीज मैटर करती है कि आप उसको सब देखो। उसके अलावा जिस क्वेश्चन में आपकी कैलकुलेशन में आप फंस गए हो, आपकी जो आपने डिसाइड करा था टाइम उससे ज्यादा अगर टाइम लग रहा है, कैलकुलेशन में फंस रहे हो, तो चाचा जी दिल मत लगाना, दिल बाद में लगाने की चीज है, इसको छोड़ देना और अब आगे बढ़ जाना, इसको अलग टाइप से मार्क कर देना, ठीक है। टाइम बचा तो बाद में दोबारा देख लेना। तीसरी चीज बहुत ही इंपॉर्टेंट मैं आपको बताने वाला हूं। तीसरी चीज ये है, आप OMR sheet last के लिए मत छोड़ना। जैसे ही आपका एक पेज या मैक्सिमम दो पेज के क्वेश्चंस कंप्लीट हो जाए, आपको साथ साथ OMR भरनी है, चाहे वो जीएटी का पेपर हो चाहे वो मैथ्स का पेपर हो। ये बात क्लियर होगी, इसमें मतलब कोई दोहराई नहीं है। ये वो टेक्निक है जो आपका स्कोर बूस्ट करा देगी, कॉन्फिडेंस बूस्ट रहेगा, because आपने भर चुकी होगी वो OMR sheet साथ साथ। जीएटी के लिए मैं आपको इंपॉर्टेंट टिप ये देना चाहूंगा, किसी भी हालत में ब्लाइंड तुक्के नहीं मारने हैं। जो मैंने आपको तुक्के मारने वाली बात बताई थी कि केवल और केवल किस बच्चों के फोन आ रहे हैं भाई साहब। केवल और केवल जो आप जो तुक्के मार सकते हो वो सिर्फ और सिर्फ इसी केस में मार सकते हो कि आप दो ऑप्शन एलिमिनेट कर चुके हो कंप्लीटली। अगर दो ऑप्शन आप एलिमिनेट कर चुके हो तो ही तुक्के मारना, ब्लाइंड तुक्के मत मारना। ये मत सोचना ये मुझे ठीक लग रहा है मैं इस पर राइट कर दूं, नहीं नहीं नहीं। जीएटी में बहुत ही कॉमन मिस्टेक करता है बच्चा, तुक्के मारना बहुत स्टार्ट कर देता है। एक और बात को दिमाग में रखना है बच्चे आपको कि आपको जीएटी में जो भी क्वेश्चंस करने हैं बहुत ही आराम से सोच समझ के करने हैं। जीएटी में कभी भी आपको टाइम की कमी नहीं पड़ेगी। सपोज करो ज्योग्राफी किसी क्वेश्चन में कैलकुलेशन है, आराम से करियो। PQRS English में देखना है, आराम से करियो, हापड़ ताबड़ नहीं, क्योंकि इसमें कभी टाइम की कमी नहीं पड़ेगी, ठीक है। और मैं ये उम्मीद करता हूं कि जब आप अच्छे से पूरा पेपर अटेम्प्ट करोगे तो सबसे पहले तो आप हमें शाम को मिलोगे, शाम को इस आंसर की में मिलोगे। 5 बजे से क्लास स्टार्ट हो जाएगी जहां पे आंसर की आपको मिल जाएगी। यहां तो मिलोगे ही मिलोगे, इसके अलावा एसएसबी में भी आप मिलोगे। जिन बच्चों ने जो रिवीजन का दौर LWS के साथ स्टार्ट करा था, मैं उम्मीद करता हूं उनका कॉन्फिडेंस बहुत ही हाई लेवल पे होगा, ठीक है। जिस बच्चे ने टाइम पास के लिए पेपर दिया है उसने भी रिवाइज करा होगा, थोड़ा बहुत बाई चांस चूक जाए तो भी परेशान मत होना। ऑफलाइन ऑनलाइन बैचेस आपके लिए ताबड़तोड़ लाएंगे, लेकिन आपका सपना पूरा कराएंगे। आपके कल आपका जो एग्जाम है उसके लिए बहुत बहुत हार्दिक शुभकामनाएं। और लास्ट शुभकामनाएं तो वैसे हम आपको कल ही देंगे, इस क्लास के बाद देंगे। आपको भी समझ में आएगा कि कितनी मेहनत LWS ने करी है, रात रात भर जाग के आपके लिए काम हुआ है। तो भाई साहब रिजल्ट तो आने बनते ही हैं, ठीक है। बस यही बातें आपको बतानी थी। इस सुबह वाली क्लास में मिलते हैं 5:30 बजे। इत्मीनान से सो जाओ, इन बातों का ध्यान रखना जो बातें बताई हैं, एंड किसी भी हालत में ब्लाइंड तुक्के नहीं मारने। I wish you all the best. जय हिंद, जय भारत।